हाई गाइस वेलकम एरुबड़ी स्वागत है अब सबकार रियल क्रिकेट 24 के फैंस के लिए कल साम बहुत बड़ी रही है क्योंकि यहाँ अपडेट हमें कल साम कोई मिल चुका है एवन न्यू स्टेडियम टीटवेंट वर्ल्ड कप स्पेशल अपडेट बैच्पेट स्टेंज और देख सकते हैं यहाँ एवन पॉइंट नाइन वर्जन आ चुका है यहां T20 World Cup के जो स्टेडियम है साथ स्टेडियम ओल्डेडी यहां पर एड़ेड कर दिये हैं बहुत ही बढ़िया वर्क किया है Real Cricket 24 डेवलोपर टीम ने क्योंकि जल्दी यह अपडेट हमें देखने को मिल चुका है T20 Special World Cup अपडेट और देख सकते हैं यहां आपको अपडेट हो चुके हैं और आगे बढ़ते हैं यहां देखना चाहेंगी कि T20 World Cup जो है प्ले करने के लिए यहां पर लॉक है बिलकुल आपको खेलना है तो 1000 रूपिस है जर्सिस अपडेट हो चुके बहुत बढ़िया काम किया है यहां जल्दी हमें अपडेट देखने को मिल है उमीद थी कि हमें थोड़ा से लेट मिलेगा लेकिन बढ़िया वर्क करते हुए रियल के 24 की जो टीम डेवलोपर टीम अच्छे से वर्क किया और जल्दी हमें यह सारे स्टेडियम भी एड़ेट देखने को मिले है यहां और न्यू ओवरले काट सिंस वगेरा वो भी यह हमें देखने को मिलेगे जीहां देख सकते हो, टैकसास का यहां श्टेडियूम फ्लोरीड़ा का, गुईयना, किंस्तंस बहुत सारे यहांपे कम्माल के श्टेडियम बन चुके हैं, चलिए यहांपे देख सकते हैं, सैनक लुचिया और न्यूयोर्क Virtual Stadium भी आ चुके हैं तो थोड़े से यहां बदलाव जरूर हुए है जी यहां काई से अगर आप एक दो मैचिस ऑफ-लाइन खिलोगे तभी पता चलेगा फिलाल हम यहां छोटा सा एक क्वीक मेच में स्ट्राइक करते हैं कि यहां बैटिंग वाच्छ न्यू फॉर्ट सिलेक्शन बैटिंग में क्या नए आये हैं तो वो जो भी है चलिए हम पर देखते हैं यहां बड़िया रिवर स्वीच स्वाट का माल का टाइमिंग और बैटिंग स्टेंस में थोड़ा सा गेमप्ले स्मूथ हुआ है बिलकुल जो पहले गेमप्ले था उससे और स्मूथनेस गेमप्ले की हो चुकि है च भी आपके जो तूनामेंट है उसमें जो क्लियर करना है वो चुका है चलिए डाउनलोड प्रग्रेस तो यह भी आपको कर देना है तो फड़ा पड जाके आप अगर अब तक साइध आप लोगोने अपडेट करी लिया होगा बिलकुल मेरा लेड वीडियो है तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई